Hello and welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। फ्री टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Hello and welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो ये है Uttarakhand के ऊपर जो 2022 के मार्च महीने में जो इलेक्शंस हुए थे, फरवरी मार्च के महीने में जो इलेक्शंस हुए थे Uttarakhand में, और नई विधानसभा चुन के आई थी, तो उसके सभी MLAS के बारे में कि कौन से एमएलए हैं, कहाँ से सीट से इलेक्ट हुए हैं, कौन सी सीट्स ऐसी हैं Uttarakhand में जो एससी के लिए रिजर्व्ड हैं, कौन सी सीट्स ऐसी हैं जो एसटी के लिए रिजर्व्ड हैं, यानी कि Uttarakhand के इलेक्शन से जो 2022 में हुए हैं उनके बारे में सभी जानकारी इसमें दी जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको सब चीज़ें पता चल जाए। गाइस स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपने Lers crack it with Abhishek Gupta का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Lers crack it with Abhishek Gupta का फ्री टेलीग्राम चैनल भी है, तो इसको जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये है वीडियो का, ये है लिंक टेलीग्राम चैनल का, तो इसको जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। FRO Mains के लिए Test Series चल रही है गाइस, तो आप FRO Mains के लिए Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। आर ओ आर ओ सचिवालय के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन बैच चल रहा है, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है। आप बहुत अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। इसमें सारा कंटेंट इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है, पूरी तैयारी करवाई जा रही है। डेली करंट अफेयर्स को आप ले सकते हैं और जो daily M C Q test series चल रही है वो भी आप ले सकते हैं। इन सभी को लेने के लिए आप seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं Uttarakhand 2022 के जो असेंबली इलेक्शंस अगर हम देखें तो स्टार्टिंग करते हैं, English हिंदी दोनों में लिखा हुआ है, तो किसी भी तरह के छात्र छात्राओं के लिए दिक्कत नहीं होगी। Uttarakhand की लेजिस्लेटिव असेंबली जो है विधानसभा में, उसमें कितनी सीटें हैं? उसमें 70 सीटें हैं। पहले 71 हुआ करती थी, लेकिन एक जो सीट एंग्लो इंडियन की थी वो संविधान संशोधन करके ख़त्म कर दी गई है, तो अब सिर्फ 70 सीटें हैं और मेजॉरिटी के लिए सरकार बनाने के लिए 36 सीटों की ज़रूरत होती है। इससे पिछला जो Uttarakhand एमएलए इलेक्शन हुआ वो मार्च 2022 में हुआ है और इससे पहले जो हुआ था वो फरवरी मार्च 2017 में हुआ था। इस इलेक्शन में बीजेपी ने 47 सीट्स जीती हैं, यानी कि पिछले इलेक्शन से 10 कम। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 19 सीटें जीती हैं, पिछली सीटों पिछले इलेक्शन से 8 सीटें ज़्यादा जीती हैं और 4 सीटें दूसरों ने जीती हैं। इसमें 2 सीटें बहुजन समाज पार्टी ने जीती हैं और 2 सीटें इंडिपेंडेंट लोगों ने जीती हैं। इलेक्शन किस दिन हुआ, ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है Uttarakhand के हिसाब से। तो इलेक्शन कब हुआ? इलेक्शन होता है 14 फरवरी 2022 को हुआ। इस बार रिजल्ट्स आए हैं 10 मार्च 2022 को। पूरे राज्य भर में अगर हम ये देखें कि कितने लोगों ने मतदान किया है, यानी कि जो टर्नआउट हुआ है वो कितना हुआ है, तो वो हुआ है 65.37%। बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है, बिल्कुल करेक्ट फिगर है और यही यहीं से सवाल बनता है, एग्जाम में पूछ लेंगे कि Uttarakhand में 2022 इलेक्शन में कितने परसेंट लोगों ने वोट दिए थे, तो 65.37% लोगों ने वोट दिए थे, जो पिछली बार के मुकाबले यानी कि 2017 के मुकाबले 0.19% या 0.19% कम थे।
अब बात आती है पार्टीज़ और अलायंसेस की, यानी कि दल की और गठबंधन की। तो कौन कौन से दल बने हैं, कौन कौन से गठबंधन है, अगर हम उसमें देखें तो भारतीय जनता पार्टी एक गठबंधन था या एक पार्टी थी, तो उसके लीडर जो लीडर थे वो हैं पुष्कर सिंह धामी। सत्तर की सत्तर सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ा था, बासठ सीटों पर इनके मेल कैंडिडेट्स थे और आठ सीटों पर फीमेल कैंडिडेट्स थी। फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर बात करें तो इनके जो लीडर रहे हैं वो हरीश रावत हैं और सेवेंटी सीट्स पे इन्होंने इलेक्शन लड़ा, सिक्सटी फाइव मेल कैंडिडेट्स रखे इन्होंने, फाइव कैंडिडेट्स फीमेल की रखी। आम आदमी पार्टी ने के जो लीडर थे लीडर थे वो थे अजय कोठियाल। सत्तर की सत्तर सीटों पर इन्होंने भी चुनाव लड़ा, बासठ मेल थे और आठ फीमेल थे, जो कि सब के सब हारे गए। नेक्स्ट देखते हैं वोटर टर्नआउट। अगर देखते हैं कि किस ज़िले से कितने परसेंट लोगों ने वोट दिए हैं तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर हम देखें तो उत्तरकाशी में तीन सीटें आती हैं, उत्तरकाशी के अंदर तीन विधानसभा क्षेत्र हैं और उत्तरकाशी के अंदर से sixty eight point four eight percent लोगों ने वोट दिया है। फिर चमोली में तीन सीटें आती हैं, इसमें से बासठ पॉइंट अड़तीस परसेंट लोगों ने वोट दिया था। रुद्रप्रयाग में दो सीटें आती हैं विधानसभा क्षेत्र की और तिरसठ पॉइंट तिरसठ दशमलव एक छः परसेंट लोगों ने इसमें वोट दिया। टिहरी गढ़वाल में छः सीटें आती हैं और छप्पन पॉइंट तीन चार लोगों ने वोट दिया है। देहरादून में दस सीटें आती हैं, sixty three point six nine लोगों ने वोट दिया है। हरिद्वार में ग्यारह सीटें आती हैं और seventy four point seven seven percent लोगों ने वोट दिया है। तो हरिद्वार राज्य जो है जिसके अंदर जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं, इस ज़िले के अंदर, हरिद्वार ज़िले के अंदर सबसे ज़्यादा लोगों ने चुनाव दिया है। जो टर्नआउट हुआ है सबसे ज़्यादा वो हरिद्वार ज़िले में हुआ है। और नंबर ऑफ़ सीट्स जो हैं विधानसभा क्षेत्र की, वो भी सबसे ज़्यादा किसमें है, वो हरिद्वार में है। फिर पौड़ी गढ़वाल के अंदर छः सीटें आती हैं और चौवन परसेंट लोगों ने वोट दिया है। पिथौरागढ़ में चार सीटें आती हैं, साठ पॉइंट आठ लोगों ने। फिर बागेश्वर में दो सीटें आती हैं, तिरसठ परसेंट लोगों ने। अल्मोड़ा में छः सीटें आती हैं, लेकिन सबसे कम वोटिंग जो हुई है वो अल्मोड़ा में हुई है, fifty three point seven one percent लोगों ने ही सिर्फ वोट दिए हैं। चंपावत में दो सीटें आती हैं, बासठ परसेंट लोगों ने। नैनीताल में छः सीटें आती हैं, उधम सिंह नगर में नौ सीटें आती हैं और sixty six point three five percent लोगों ने और seventy two point two seven percent लोगों ने वोट दिया है। और टोटल अगर हम राज्य की बात करें, टोटल राज्य में सत्तर सीटें हैं और जो लोगों ने वोट दिया है वो sixty five point three seven percent दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है, ये आपको ध्यान रखना है। डिवीजन के हिसाब से रिजल्ट देखें कि जो मंडल बटे हुए हैं Uttarakhand के अंदर, गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल, तो जो गढ़वाल मंडल है, गढ़वाल मंडल की इकतालीस सीटों में से उनतीस सीटें बीजेपी ने जीती हैं, आठ सीटें इंडियन नेशनल कांग्रेस ने और चार सीटें दूसरे लोगों ने जीती हैं, यानी कि दो बीएसपी और दो जो यानी कि दो बीएसपी की सीटें और दो इंडिपेंडेंट है। फिर कुमाऊं की सीटें टोटल कितनी हैं, उनतीस हैं, जिसमें से अट्ठारह बीजेपी ने जीती है और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ग्यारह जीती हैं और अन्य ने शून्य शून्य जीती हैं। तो टोटल सत्तर सीटें हुई और बीजेपी ने इसमें से फोर्टी सेवन सीटें जीती हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उन्नीस जीती हैं। ये इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं हर एक ज़िले में कौन कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं और उन निर्वाचन क्षेत्रों में कौन कौन जीते हैं, कौन कौन पार्टी से बिलोंग करते थे, कितने मार्जिन से वो जीते हैं और उनको कितना परसेंट वोट मिला, तो ये सब चीज़ें देखते हैं। तो अगर उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट से देखें तो सबसे पहले उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट के अंदर तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, पुरोला, यमुनोत्री और गंगोत्री, जिसमें से पुरोला सीट जो है वो एससी के लिए रिजर्व्ड है। पुरोला सीट से जीत कर आए हैं दुर्गेश्वर लाल, बीजेपी से जीते हैं ये, सत्ताईस हज़ार आठ सौ छप्पन वोट मिली हैं।
और मार्जिन जो रहा जीतने का वो छः हज़ार दो सौ छप्पन का, छः हज़ार दो सौ छियानवे का रहा, तिरपन परसेंट इनको वोट मिली है। यमुनोत्री से संजय डोभाल जी जीत के आए हैं, ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, यानी कि इनका किसी भी पार्टी से कोई भी आप कह सकते हैं संबंध नहीं था। इनको बाईस हज़ार वोट्स मिले थे, छः हज़ार छः सौ उनतालीस सीटों से जीते हैं, फोर्टी फोर परसेंट इनको वोट्स मिले। गंगोत्री से सुरेश चौहान जी जीते हैं बीजेपी से, twenty nine thousand six hundred nineteen इनको टोटल वोट्स मिले, आठ हज़ार से ये जीते हैं। जो मार्जिन रहा इनसे पिछले वालों में वो आठ हज़ार रहा। उसके बाद चमोली डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो चमोली डिस्ट्रिक्ट की तीन कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, निर्वाचन क्षेत्र जो आते हैं चमोली जिले में तीन आते हैं, बद्रीनाथ, थराली और कर्णप्रयाग, जिसमें से थराली जो है वो एससी के लिए रिजर्व्ड है, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए रिजर्व्ड है। तो बद्रीनाथ से जीत के आए हैं राजेंद्र सिंह भंडारी, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के हैं, कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। बत्तीस हज़ार छः सौ इकसठ इनको वोट मिले, दो हज़ार वोट से ये जीते हैं, फोर्टी सेवन परसेंट इनको वोट्स मिले हैं। और जो थराली है, थराली से भूपाल राम टमटा जीते हैं बीजेपी के, बत्तीस हज़ार आठ सौ बावन सीटों जो वोट्स हैं वो उनको मिले हैं और आठ हज़ार तीन सौ दो वोट वोटों से मार्जिन से जीते हैं और फिफ्टी वन परसेंट उनको वोट मिले हैं। कर्णप्रयाग से अनिल नौटियाल जी जीते हैं, बीजेपी से हैं ये भी, अट्ठाईस हज़ार सीटें, अट्ठाईस हज़ार वोट्स मिले इनके, उनको अट्ठाईस हज़ार नौ सौ ग्यारह और छः हज़ार सात सौ पंद्रह का यहाँ पे गैप रहा है, मार्जिन रहा है। रुद्रप्रयाग जिले की बात करें तो रुद्रप्रयाग में दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज आती हैं, एक आती है केदारनाथ की और एक आती है रुद्रप्रयाग की। तो केदारनाथ से जीते हैं शैला रानी रावत, ये बीजेपी से हैं, और भरत सिंह चौधरी हैं रुद्रप्रयाग से, ये भी बीजेपी से जीते हैं। इक्कीस हज़ार आठ सौ छियासी इनको वोट मिले हैं, उनतीस हज़ार इनको वोट मिले हैं और आठ हज़ार चार सौ मार्जिन रहा है इनका, इनका नौ हज़ार आठ सौ का मार्जिन रहा है। फिर टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में जो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उनमें से घनसाली जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो एससी के लिए रिजर्व्ड है और यहाँ से जीत के आए हैं शक्तिलाल शाह बीजेपी से। बीस हज़ार वोट्स इनको मिले हैं या इक्कीस हज़ार के आसपास आप मान सकते हैं। दस हज़ार दो सौ पचासी मार्जिन से, सीटों के या टिकट के मार्जिन से या वोट्स के मार्जिन से ही जीते हैं। देवप्रयाग से विनोद कंडारी जीते हैं बीजेपी से, सत्रह हज़ार तीन सौ तीस वोट्स इनको मिले और पच्चीस सौ अट्ठासी वोट्स का मार्जिन इनका रहा, छत्तीस परसेंट इनको वोट मिले। नरेंद्र नगर से सुबोध उनियाल जी जीत के आए हैं बीजेपी से, सत्ताईस हज़ार वोट्स जो हैं इनको मिले, सत्रह सौ अट्ठानवे का मार्जिन इनका रहा। फिर प्रताप नगर से Vikram Singh Negi ji Indian National Congress से, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ सकते हैं आपसे, मैच द फॉलोइंग करवा सकते हैं कि कौन से निर्वाचन क्षेत्र से कौन पर्सन जीत के आए हैं। तो उन्नीस हज़ार इनको मिली हैं सीटें या वोट्स, तेईस सौ वोटों से इनका मार्जिन रहा जीतने का। टिहरी से किशोर उपाध्याय जी जीते हैं बीजेपी से, धनौल्टी से प्रीतम सिंह पवार जी जीते हैं बीजेपी से, और इनको उन्नीस हज़ार मिली हैं टिकट्स या वोट्स मिली हैं किशोर उपाध्याय जी को और बाईस हज़ार मिली हैं प्रीतम सिंह पवार जी को। नेक्स्ट आता है देहरादून जिले की अगर हम बात करें तो देहरादून जिले में चकराता सीट जो है वो एसटी के लिए रिजर्व्ड है, तो प्रीतम सिंह यहाँ से जीत के आए हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के। छत्तीस हज़ार इनको वोट्स पड़े हैं जिसमें से नौ हज़ार चार सौ छत्तीस के मार्जिन से ये जीत के आए हैं। विकास नगर से जीत के आए हैं मुन्ना सिंह चौहान बीजेपी से हैं, फोर्टी थाउजेंड सीट्स इनको टिकट्स मिले जिसमें से कि five thousand one hundred ninety three का इनका वोट का मार्जिन रहा। सहसपुर से सहदेव सिंह पुंडीर जी जीते हैं बीजेपी के, जिसमें चौंसठ हज़ार वोट्स इनको मिले हैं, आठ हज़ार तीन सौ पचपन वोट्स का मार्जिन रहा है।
धर्मपुर से विनोद चमोली जीते हैं बीजेपी से, अट्ठावन हज़ार वोट इनको मिले और दस हज़ार का वोट मार्जिन रहा। रायपुर से उमेश शर्मा काबू जीते हैं बीजेपी के, तीस हज़ार का देखिए बहुत ही बड़ा मार्जिन रहा है, तीस हज़ार का मार्जिन रहा है और पैंसठ हज़ार इनको वोट्स मिले हैं। उसके बाद राजपुर रोड जो है वो एससी के लिए रिजर्व्ड है, खाजन दास यहाँ से जीत के आए हैं बीजेपी से, सैंतीस हज़ार वोट्स पड़े हैं टोटल उनको और ग्यारह हज़ार का वोट मार्जिन रहा है जीतने का। देहरादून कैंट से सविता कपूर जी जीती हैं बीजेपी से, पैंतालीस हज़ार वोट्स इनको पड़ी और बीस हज़ार का मार्जिन रहा। मसूरी से गणेश जोशी जीते हैं बीजेपी के, चवालीस हज़ार टोटल वोट्स इनको पड़े और पंद्रह हज़ार का वोट मार्जिन रहा है। फिर डोईवाला से बृजभूषण गैरोला जी जीते हैं बीजेपी के, चौंसठ हज़ार इनको टोटल वोट्स पड़े हैं और उनतीस हज़ार से ये जीते हैं। ऋषिकेश से प्रेमचंद अग्रवाल जी जीते हैं बीजेपी के और बावन हज़ार इनको टोटल वोट्स पड़े, उन्नीस हज़ार से ये जीते हैं। तो अब देहरादून डिस्ट्रिक्ट के बाद बात आती है हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट की। तो हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में देखते हैं तो हरिद्वार से जो जीते हैं वो मदन कौशिक जी जीते हैं, बीजेपी के मेंबर हैं ये, फिफ्टी थ्री थाउजेंड इनको टोटल वोट्स पड़े, पंद्रह हज़ार वोटों से ये जीते हैं। बी एच एल रानीपुर से आदेश चौहान जीते हैं बीजेपी से, सत्तावन हज़ार पाँच सौ चालीस या पाँच सौ चवालीस आप कह सकते हैं टोटल वोट्स इनको पड़े, तेरह हज़ार का मार्जिन रहा है। ज्वालापुर एससी के लिए रिजर्व्ड है, भगवानपुर भी एससी के लिए रिजर्व्ड है। तो रवि बहादुर यहाँ से जीते हैं और यहाँ से ममता राकेश जी जीती हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस दोनों से बिलोंग करते हैं दोनों पर्सनस। बयालीस हज़ार वोट्स इनको पड़े, चवालीस हज़ार वोट्स इनको पड़े, तेरह हज़ार का मार्जिन इनका रहा है और चार हज़ार आठ सौ ग्यारह का मार्जिन रहा है ममता राकेश जी का। उसके बाद झबरेड़ा की सीट अगर हम देखें तो झबरेड़ा की सीट जो है वो भी एससी के लिए रिजर्व्ड है। विनीत कुमार जाति इससे जीते हैं, वीरेंद्र कुमार जाति, और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। थर्टी नाइन थाउजेंड वोट्स इनको पड़े हैं। जो वोट में जो जीतने का मार्जिन रहा है वो आठ हज़ार दो सौ सोलह वोटों का रहा है। नेक्स्ट आता है पिरान कलियर की अगर बात करें तो पिरान कलियर से फुरकान अहमद जी जीते हैं, ये भी कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। फोर्टी थ्री थाउजेंड वोट्स इनको पड़े हैं और पंद्रह हज़ार वोटों का यहाँ पे डिफरेंस रहा है जीतने में। Roorkee से बात करें तो Roorkee से प्रदीप बत्रा जी जीते हैं, बीजेपी से हैं ये, thirty six thousand nine hundred eighty six total votes पड़े, जिसमें से कि बाईस सौ सतहत्तर आप कह सकते हैं कि ट्वेंटी टू सेवेंटी सेवन वोट का मार्जिन रहा है, यानी बहुत कम मार्जिन से जीते हैं ये। उसके बाद बात आती है खानपुर की बात करें तो खानपुर से उमेश कुमार जीते हैं, ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं जो जीते हैं। अड़तीस हज़ार टोटल वोट पड़े हैं इनको और छः हज़ार आठ सौ बावन का मार्जिन से ही जीते हैं। फिर मंगलौर से सरवत करीम अंसारी जीते हैं बीएसपी से, यानी कि बहुजन समाज पार्टी से, और लक्सा से जीते हैं शहजाद, ये भी बहुजन समाज पार्टी से हैं। इनको बत्तीस हज़ार वोट पड़े हैं, इनको चौंतीस हज़ार वोट, और ये पाँच सौ अट्ठानवे सिर्फ फाइव नाइन्टी एट वोट के मार्जिन से जीते हैं और ये दस हज़ार वोटों के मार्जिन से जीते हैं। फिर बात आती है हरिद्वार रूरल की बात करें ग्रामीण की, तो अनुपम रावत जो हैं वो जीते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस से, पचास हज़ार टोटल इनको वोट्स पड़े, चार हज़ार चार सौ बहत्तर वोटों का मार्जिन रहा है।
नेक्स्ट बात आती है पौड़ी गढ़वाल जिले की। अगर हम बात करें तो पौड़ी गढ़वाल से यमकेश्वर से रेणु बिष्ट जीती हैं, बीजेपी की हैं ये। अट्ठाईस हज़ार तीन सौ नब्बे टोटल वोट्स इनको पड़े और दस हज़ार का मार्जिन रहा है। फिर पौड़ी जो कि एक एससी सीट है, वहाँ से राजकुमार पौड़ी जीते हैं, बीजेपी के मेंबर हैं, पच्चीस हज़ार आठ सौ पैंसठ टोटल वोट्स इनको पड़े और पाँच हज़ार सात सौ अड़तीस का मार्जिन रहा है जीतने का। तो उसके बाद आप देख सकते हैं श्रीनगर से धन सिंह रावत जी जीते हैं बीजेपी के, यहाँ भी वोट का जो मार्जिन रहा है जीतने का बहुत कम रहा है, सिर्फ फाइव एट्टी सेवन का। तो आप मुझे जब पूरी वीडियो देख लेंगे, वीडियो को अंत तक देखेंगे, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर ये बताइएगा कि कौन ऐसे पर्सन हैं जो सबसे ज़्यादा वोट मार्जिन से जीते हैं और कौन ऐसे हैं जो सबसे कम वोट मार्जिन से जीते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बताएंगे आप। फिर चौबट्टा खाल से बात करें तो सतपाल महाराज जीते हैं बीजेपी से और ग्यारह हज़ार चार सौ तीस का वोट मार्जिन रहा है, इससे भी जीते हैं, चौबीस हज़ार उनको टोटल वोट पड़े हैं। लैंसडाउन से दिलीप सिंह रावत जी जीते हैं बीजेपी के, चौबीस हज़ार पाँच सौ चार इनको टोटल वोट पड़े और नौ हज़ार आठ सौ अड़सठ के वोट मार्जिन से जीते हैं। कोटद्वार से ऋतु खंडूरी भूषण जो है वो जीती हैं बीजेपी से, बत्तीस हज़ार टोटल इनका वोट शेयर रहा है और छत्तीस सौ सीटों से ये या छत्तीस सौ वोट से ये जीती हैं। नेक्स्ट आता है पिथौरागढ़ जिले की अगर हम बात करें तो वहाँ पे चार सीट्स हैं, जिसमें से कि जो गंगोली हाट है वो एससी के लिए रिजर्व्ड है, तो धारचूला है, दीदी हाट है और पिथौरागढ़ है और गंगोली हाट है। तो धारचूला से हरीश सिंह धामी जी जीते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस से, सत्ताईस हज़ार टोटल वोट इनको पड़े, ग्यारह सौ वोटों से जीते हैं। डीडी हाट से बिशन सिंह चूफल जीते हैं बीजेपी से, बीस हज़ार टोटल वोट्स उनको पड़े वहाँ पे और बत्तीस सौ छब्बीस वोटों का जीत का प्रतिशत जो रहा उनका कि बत्तीस सौ छब्बीस वोटों से ज़्यादा जीते हैं वो। पिथौरागढ़ से मयूख महार जीते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, थर्टी थ्री थाउजेंड इनको वोट्स पड़े हैं और सिक्स थाउजेंड का वोट का मार्जिन रहा है। गंगोली हाट से फ़कीर राम टमटा जीते हैं बीजेपी से, बत्तीस हज़ार टोटल वोट उनको पड़े और दस हज़ार का वोट का डिफरेंस रहा है जिससे वो जीते हैं। फिर बागेश्वर से दो सीट्स हैं और दो सीट्स में बागेश्वर अपना में एससी के लिए रिजर्व्ड है और एक कपकोट की है, तो कपकोट से जीते हैं सुरेश गरई और बागेश्वर से जीते हैं चंदन रामदास। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको ध्यान से पढ़ते जाइएगा, ये जरूर देख लीजिएगा कि कौन सी सीट ऐसी है जो एससी के लिए रिजर्व्ड है और कौन सी सीट ऐसी है जो एसटी के लिए रिजर्व्ड है, ये सवाल भी एग्जाम में पूछा जाएगा। तो चंदन रामदास जो हैं वो बीजेपी से जीते हैं और अगर हम देखें तो कपकोट से जो सुरेश गरिया जी जीते हैं वो इकतीस हज़ार दो सौ पचहत्तर टोटल वोट पड़ी, चार हज़ार वोटों से जीते हैं, इनको बत्तीस हज़ार वोट पड़ी, बारह हज़ार वोटों से ये जीते हैं। फिर अल्मोड़ा ज़िले की बात करें तो अल्मोड़ा ज़िले में द्वाराहाट अगर हम बात करें तो द्वाराहाट से जीते हैं मदन सिंह बिष्ट कांग्रेस से, सत्रह हज़ार इनको टोटल वोट पड़े, एक सौ बयासी वोट से जीते हैं। देखिए बहुत ही कम आ गया है, एक सौ बयासी, सिर्फ एक सौ बयासी वोट से जीते हैं ये। सल्ट से महेश जीना जीते हैं बीजेपी से, बाईस हज़ार तीन सौ तिरानवे इनको वोट पड़े और छत्तीस सौ वोटों से ये जीते हैं। रानीखेत से प्रमोद नैनवाल जीते हैं बीजेपी के पच्चीस सौ चौरासी वोटों से। सोमेश्वर जो कि एससी के लिए रिजर्व्ड है अल्मोड़ा में, वहाँ से रेखा आर्य जीती हैं बीजेपी की और पाँच हज़ार दो सौ तिरानवे वोटों से ये जीते हैं।
फिर अल्मोड़ा से बात करें तो अल्मोड़ा से मनोज तिवारी जीते हैं कांग्रेस के, एक सौ सत्ताईस सीटों से जीते हैं, सिर्फ एक सौ सत्ताईस सीटों से जीते हैं ये। उसके बाद फिर जागेश्वर की बात करें, जागेश्वर धाम भी है वहाँ पे बहुत फेमस, तो मोहन सिंह जीते हैं यहाँ से बीजेपी के पाँच हज़ार आठ सौ तिरासी वोटों से। नेक्स्ट आता है चंपावत जिले की अगर हम बात करें तो चंपावत में दो सीट्स हैं, लोहाघाट की और चंपावत की। तो लोहाघाट से जो जीते हैं वो जीते हैं कुशल सिंह अधिकारी और चंपावत से जीते हैं कैलाश गहतोड़ी। अब देखिए चंपावत की सीट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि चंपावत से जो असली में जीते थे वो कैलाश गहतोड़ी जीते थे, लेकिन उन्होंने अपनी सीट सेक्रीफाइस कर दी क्योंकि Uttarakhand के जो मुख्यमंत्री बने हैं पुष्कर सिंह धामी जी, वो अपनी सीट से हार गए थे। तो जब वो अपनी सीट से हार गए थे तो इस वजह से उनको चंपावत से वापस से बाईपोल करके जितवाया गया, जिससे कि वो चीफ मिनिस्टर बने रह सकें। तो कैलाश गहतोड़ी ने ये सेक्रीफाइस दिया है बीजेपी की तरफ से कि उन्होंने अपना जो विधायक का पद जो उनको मिलता वो उन्होंने छोड़ दिया पुष्कर सिंह धामी जी के लिए। तो बाद में पुष्कर सिंह धामी जी बने, बाईपोल जब हुआ और कैलाश गहतोड़ी पहले जीते थे बीजेपी से। ये जो जीते थे वो बत्तीस हज़ार वोट इनको पड़ी थी और पाँच हज़ार तीन सौ चार वोट का जो शेयर था, जो यानी कि आप कह सकते हैं जो गैप था, उससे ही जीते थे। नैनीताल ज़िले की बात करें तो नैनीताल ज़िले में लाल कुआं से जीते हैं मोहन सिंह बिष्ट बीजेपी से, forty six thousand total votes इनको पड़े, सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार वोटों से जीते हैं। भीमताल से राम सिंह कैरा जीते हैं बीजेपी के नौ हज़ार आठ सौ चौरासी, नौ हज़ार आठ सौ चवालीस वोटों से। नैनीताल एससी के लिए रिजर्व है और एससी के लिए रिजर्व है तो यहाँ से जीते हैं सरिता आर्या, बीजेपी से जीती हैं ये, थर्टी वन थाउजेंड को वोट्स पड़े और सात हज़ार आठ सौ इक्यासी वोटों का गैप रहा है, मार्जिन रहा है। हल्द्वानी से सुमित हृदयेश जीते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, पचास हज़ार वोट पड़े इनको, सात हज़ार चार सौ चौरासी, सात हज़ार आठ सौ चौदह वोटों का गैप रहा है। तो काला ढूंगी से देखते हैं बंसीधर भगत जीते हैं बीजेपी से, इनका वोट का जो डिफरेंस रहा है बहुत ज़्यादा रहा है, तेईस हज़ार नौ सौ इकतीस का। और उसके बाद आता है रामनगर, तो रामनगर से जीते हैं दीवान सिंह बिष्ट बीजेपी से, चार हज़ार सात सौ पैंतालीस वोटों का शेयर का डिफरेंस रहा है जिससे ये जीते। इनको इकतीस हज़ार टोटल वोट्स मिले और वैसे चार हज़ार सात सौ पैंतालीस का गैप रहा है इनसे पिछले कैंडिडेट में और इनमें। और लास्ट आता है फिर उधम सिंह नगर की हम बात करें तो उधम सिंह नगर में जसपुर से जीते हैं आदेश सिंह चौहान कांग्रेस से, फिर काशीपुर से जीते हैं त्रिलोक सिंह चीमा बीजेपी के, इनको बयालीस हज़ार वोट्स मिली हैं, इनको अड़तालीस हज़ार वोट्स मिली हैं, ये चार हज़ार वोटों से जीती हैं और ये सोलह हज़ार वोटों से जीते हैं। फिर बाजपुर एससी के लिए रिजर्व है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से यशपाल आर्य जीत के आए हैं कांग्रेस से, चालीस हज़ार सीटें इनको चालीस हज़ार वोट्स इनको मिले हैं और सोलह सौ ग्यारह वोटों का मार्जिन रहा है। फिर बात आती है गदरपुर की, गदरपुर से जीते हैं अरविंद पांडे बीजेपी के हैं, बावन हज़ार इनको टोटल वोट्स मिले, ग्यारह सौ बीस वोटों का गैप रहा है। फिर रुद्रपुर की बात करें, रुद्रपुर से जीते हैं शिव अरोड़ा बीजेपी के, साठ हज़ार वोट इनको मिले हैं, उन्नीस हज़ार वोटों का डिफरेंस रहा है।
किच्छा से जीते हैं तिलक राज बिहार, कांग्रेस के 49,000 वोट्स इनको मिले हैं, 10,000 वोटों का डिफरेंस रहा है। सितारगंज से जीते हैं सौरभ बहुगुणा, बीजेपी के 43,000 वोट्स इनको मिले और 10,938 वोटों का डिफरेंस रहा। नानक मत्ता जो कि एसटी के लिए रिजर्व्ड है, वो गोपाल सिंह राणा जी जीते हैं वहाँ से कांग्रेस से, 48,000, आप कह सकते हैं कि 48,000 वोट्स इनको मिले हैं और 13,000 वोटों का डिफरेंस रहा है। खटीमा से भुवन चंद्र कापरी जीते हैं लास्ट, कांग्रेस से हैं, 48,000 वोट इनको मिले हैं, 6,569 वोटों से ये जीते हैं, यानी कि इससे ज़्यादा वोट्स इनको इतने मिले हैं, यानी 6,579 एक्स्ट्रा वोट्स मिल गए हैं इनसे पिछले कैंडिडेट के। तो यही इसके साथ ही ख़त्म होता है। इसमें हमने ये सब देख लिया है कि कितने कितने लोगों को कितने कितने वोट्स मिले हैं, कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कौन जीत के आया है। तो इससे बाहर क्वेश्चन आना बहुत मुश्किल है 2022 के चुनावों से। बाकी कुछ भी और समझ में आता है तो उसको मैं ऐड कर दूंगा इसमें। और आपको, आपका कोई भी सजेशन है, कोई भी फीडबैक है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.